Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shiksha Lesson. तो आज का हमारा टॉपिक है indefinite pronoun. Indefinite pronoun में हम कुछ शब्द देखते हैं, somebody, someone, something, few, all and etcetera. तो चलिए indefinite pronoun के बारे में आगे वीडियो में डिटेल से जानते हैं। The pronouns which refer to persons or things in a general way. The pronouns which refer to persons or things in a general way. मतलब वो pronoun जो किसी भी व्यक्ति या वस्तु को रेफर करते हैं या बताते हैं किसी भी वस्तु और व्यक्ति के बारे में इन अ जनरल वे, एक सामान्य रूप से, but do not refer to any person और थिंग इन पर्टिकुलर, पर वो किसी भी वस्तु को या व्यक्ति को पर्टिकुलर नहीं बताते, आर कॉल्ड indefinite प्रोनाउंस। क्या कहलाते हैं? Indefinite pronoun यानी अनिश्चयवाचक सर्वनाम। आप इससे समझो, जो pronoun किसी भी व्यक्ति और वस्तु के बारे में एक सामान्य रूप से बताते हैं, but do not refer to any person और थिंग्स इन पर्टिकुलर, और किसी भी व्यक्ति और वस्तु के बारे में पर्टिकुलर नहीं बताते। जैसे हमने नाउन में समझा था कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन, तो कॉमन नाउन में क्या होता है, किसी भी व्यक्ति या वस्तु के बारे में एक कॉमनली बताते हैं, मतलब किसी भी पर्टिकुलर चीज़ या व्यक्ति के बारे में नहीं बताते। जैसे अब आगे जो वर्ड्स दिए हुए उनके हिसाब से आप, आपको एग्जाम्पल के हिसाब से बताती हूँ। Somebody, anybody, someone, no one, nobody, everybody, everyone, something, anything, nothing, everything, one, none, all, few, many. ये क्या वर्ड्स हैं? ये indefinite pronoun वर्ड्स हैं। तो इनमें किसी भी, कोई भी ऐसा शब्द नहीं है जो किसी भी व्यक्ति के बारे में पर्टिकुलर बताए। जैसे हमने कहा मैन, तो वो क्या हो गया, एक कॉमन नाउन हो गई। लेकिन मैंने कहा रमेश, तो वो एक प्रॉपर नाउन हो गई। इसी तरीके से आप इसमें समझो indefinite मतलब किसी भी प्रॉपर वस्तु या इंसान के बारे में नहीं बता रहे हैं। ये somebody कोई व्यक्ति, एनीबडी कोई व्यक्ति, someone कुछ, नो वन कोई भी नहीं, नोबडी। तो ये ऐसे शब्द हैं जो किसी भी पर्टिकुलर चीज़ या पर्सन के बारे में नहीं बताते, बल्कि एक जनरल वे में बताते हैं, जनरल चीज़ों के बारे में, जनरल व्यक्तियों के बारे में। ठीक है, तो वो क्या होते हैं, indefinite pronoun. इन वर्ड्स को भी याद रखो कि भाई अगर pronoun आए indefinite pronoun, तो ये वर्ड्स indefinite pronoun में यूज होते हैं। अब आगे हम एग्जाम्पल के हिसाब से समझेंगे। देखो देखो, nobody will help you, तो नो बडी क्या है? Nobody will help you, ठीक है, कोई भी आपकी मदद नहीं करेगा। Nobody will help you, ठीक है। तो नो बडी क्या है? है तो इंसान के बारे में, लेकिन मतलब एक पर्टिकुलर इंसान के बारे में नहीं है कि कोई भी तुम्हारी मदद नहीं करेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ कहती Ramesh will help you, Suresh will help you, Sita will help you, तो ये क्या होता? ये एक पर्टिकुलर चीज़ हो जाती कि भाई एक मतलब सीता नाम की औरत या लड़की या रमेश नाम का लड़का या आदमी, तो ये क्या होता है? प्रॉपर किसी व्यक्ति के बारे में कह देते। लेकिन नो बडी ये ऐसे वर्ड्स हैं जो किस बताएँगे तो व्यक्ति के बारे में, लेकिन कॉमन बताएँगे, मतलब किसी भी पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में नहीं बताएँगे, ठीक है। आगे का एग्जाम्पल देखते हैं नंबर टू पे, सम आर बॉर्न ग्रेट, कुछ लोग पैदा ही ग्रेट होते हैं, ठीक है। सम आर बॉर्न ग्रेट। अब अब इसमें ये थोड़ी बोला है कि Abraham Lincoln, Mahatma Gandhi, some are born great, कुछ लोग महान पैदा होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, पर्टिकुलर नहीं बताया गया। आगे एग्जाम्पल देखें, somebody has stolen my watch, किसी ने मेरी घड़ी चुरा ली, लेकिन किसने चुराई ये नहीं पता। अगर पता होता तो यहाँ पर्टिकुलर नेम होता, तो किसी ने मेरी घड़ी चुरा ली। आगे देखो, anything is possible if you believe, anything is possible if you believe, अगर तुम विश्वास करोगे तो कुछ भी संभव है, ठीक है। पर्टिकुलर चीज, एक तो शब्दों को पता होना चाहिए कि भाई indefinite pronoun में कौन कौन से शब्द होते हैं। कहीं ना कहीं नाउन pronoun ये आपस में कनेक्टेड होते हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंस करना होता है हमें कि एक तो शब्दों को याद रखना है कि ये नाउन्स में है, ये प्रोनाउंस में है, और कैसे इनका मतलब कहाँ कैसे कौन से शब्द यूज होते हैं। तो इसमें देखो indefinite pronoun में nobody, some, somebody, anything, अगर ये वर्ड्स आए तो वो indefinite pronoun है। आगे एग्जाम्पल देखेंगे। आगे के एग्जाम्पल में मैंने लिया है एवरीथिंग इज वेल प्लान्ड, सब कुछ वेल प्लान्ड है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एवरीथिंग, ठीक है, एवरीथिंग इज वेल प्लान्ड। आगे एग्जाम्पल देखो, all is well that ends well, सब कुछ अच्छा है अगर अंत अच्छा है तो, मतलब कुछ भी कितना भी खराब हो लेकिन उसका अगर अंत अच्छा है तो वो सब कुछ अच्छा है, तो all is well that ends well. तो इसमें किसी भी पर्टिकुलर घटना के बारे में नहीं बताया है या पर्टिकुलर इंसान, वस्तु, व्यक्ति किसी के बारे में मैं इसमें पर्टिकुलर नहीं बताता। आप इसी चीज़ से समझ जाओ। indefinite का मतलब क्या होता है, अनिश्चित या अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो ठीक है, इसी से समझ में आ रहा है कि किसी भी चीज़ के बारे में, व्यक्ति के बारे में निश्चित रूप से नहीं बताया गया है कि कौन और क्या, ठीक है। Most of the students are doing well, ठीक है, इसी से समझ रहे हैं ना कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने क्या है, क्या किया है, अच्छा किया है। कोई भी काम है ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने अच्छा किया है, लेकिन किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट के बारे में नहीं बताया। तो ये सारे क्या होते हैं, indefinite प्रोनाउंस।